Hi friends, welcome back to Shana's kitchen. आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ बिल्कुल dhaba style chana masala की रेसिपी। काले चने की सब्ज़ी बनाएंगे, बहुत ही टेस्टी और बहुत ही डिलीशियस सब्ज़ी बनकर रेडी होती है। इस सब्ज़ी के सामने ना चिकन और मटन दोनों फेल है। आप इसको एक बार ज़रूर ट्राई करें, मेरे तरीके से घर पर बनाएं और देखिए आपको भी इसको खाने में बहुत मज़ा आएगा। तो चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं और वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिए। काले चने की सब्ज़ी बनाने के लिए मैंने यहाँ पे एक कप काले चने लिए हैं। इनको मैंने वॉश करके रात भर सोक होने के लिए रख दिया था पानी डालकर, और ये अच्छे से भीग गए हैं। इसको अब हम एक प्रेशर कुकर में ऐड करेंगे। लगभग 200 ग्राम चने हैं और जिसको मैंने रात भर भीगने के लिए रख दिया था। अब हम इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर लेंगे। पानी बिल्कुल थोड़ा सा ऐड कर लें जितने में ये चने डूब जाए, और साथ ही साथ हमने इसमें नमक भी ऐड कर लिया है। मिक्स कर लेंगे और अब हम इसका लिड लगाकर चनों को अच्छे से प्रेशर कुक कर लेंगे। अब chana masala की ग्रेवी बनाने के लिए मैंने यहाँ पे दो मीडियम साइज़ की प्याज ली है और इसी के साथ मैंने दो से तीन हरी मिर्चें ली है। अब इनको हम फाइन चॉप कर लेंगे। यहाँ पे मैंने हैंड चॉपर का यूज़ किया है प्याज और मिर्ची को फाइनली चॉप करने के लिए। आप चाहे तो नाइफ़ से भी इनको फाइनली चॉप कर सकते हैं या फिर इनकी पेस्ट भी बना सकते हैं। तो ये देखिए प्याज और हरी मिर्चों को मैंने बहुत ही फाइनली चॉप कर लिया है। अगर आपके पास चॉपर है तो आप इसका ज़रूर यूज़ करें, बहुत ही फाइन चॉप हो जाता है इससे। अब यहाँ पे मैंने एक पैन लिया है और इसमें हम ऐड करेंगे थोड़ा सा तेल। तीन से चार बड़े चम्मच तेल ऐड किया है मैंने यहाँ पे। तेल को अच्छे से गर्म कर लेंगे और अब हम इसमें थोड़े से खड़े गरम मसाले ऐड कर लेंगे। तो यहाँ पे मैंने एक छोटा चम्मच ज़ीरा लिया है, तीन लौंग, एक बड़ी इलायची, दो हरी इलायची, एक छोटा टुकड़ा दालचीनी का और दो तेज़ पत्ते ऐड किए हैं। इनको तेल में ऐड करके हम हल्का सा सौते कर लेंगे कुछ सेकंड्स के लिए। उसके बाद हम इसमें जो प्याज और हरी मिर्चें हमने फाइन चॉप की थी वो ऐड कर लेंगे। अब गैस को हमें मीडियम पे रखना है और मीडियम फ्लेम पे ही हमें प्याज को हल्का सा गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करना है। तो ये देखिए मीडियम फ्लेम पे हमने प्याज को हल्का सा गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लिया है। बस इतना ही फ्राई करेंगे, इससे ज़्यादा डार्क हम इसको नहीं फ्राई करेंगे। और अब हम इसमें ऐड करेंगे अदरक लहसुन की पेस्ट। तो यहाँ पे मैंने दो बड़े चम्मच अदरक लहसुन की पेस्ट ऐड की है और इसको भी हम अच्छे से सौते कर लेंगे इसकी कच्ची स्मेल ख़त्म होने तक। बस एक मिनट हम इसको सौते कर लेंगे इसकी कच्ची स्मेल ख़त्म होने तक। और अब हम इसमें ऐड करेंगे टोमेटो। तो यहाँ पे मैंने दो मीडियम साइज़ के लाल पके हुए टमाटर लिए हैं, इनको भी मैंने फाइन चॉप कर लिया है। आप चाहे तो इसकी प्यूरी या पेस्ट भी बना सकते हैं। मिक्स कर लेंगे इसे अच्छे से और अब हम टोमेटोज़ को सॉफ्ट होने तक पकाएंगे। आप चाहे तो इसको ओपनली कुक कर सकते हैं या फिर इसे लिड से कवर करके पाँच से सात मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे रख दें। और जब तक टोमेटो सॉफ्ट होते हैं हम यहाँ पे ग्रेवी के लिए मसाला रेडी कर लेते हैं। बोल में हम ऐड कर लेंगे आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, दो छोटे चम्मच धनिया पाउडर ऐड कर लेंगे हम। इसी के साथ हम इसमें ऐड करेंगे दो छोटे चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। इसकी जगह पे आप अपने घर का लाल मिर्च पाउडर भी यूज़ कर सकते हैं।
नेक्स्ट हम इसमें ऐड करेंगे एक छोटा चम्मच भुना हुआ ज़ीरा पाउडर और इसी के साथ हम इसमें आधा छोटा चम्मच तीखी लाल मिर्च पाउडर भी ऐड करेंगे। अब थोड़ा थोड़ा करके हम इसमें पानी ऐड कर लेंगे और इसकी एक फ़ाइन सी पेस्ट बनाकर रेडी कर लेंगे। ये हमारे सब्ज़ी के लिए मसाला रेडी हो गया है। इसको मिक्स करके हम साइड में रख देते हैं। इसकी जगह पे ना आप तीन बड़े चम्मच रेडीमेड जो chana masala आता है वो भी यूज़ कर सकते हैं। मीनवाइल यहाँ पे टोमेटोज़ भी सॉफ्ट हो गए हैं। अब हम इसको ओपन कर लेते हैं और इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। अगर अभी भी टोमेटो सॉफ्ट नहीं हुए तो कोई बात नहीं, इसको हम और चने के साथ पकाएंगे तो ये अच्छे से सॉफ्ट हो जाएंगे। तो चलिए अब हम इसमें ऐड कर लेते हैं मसाला जो हमने अभी रेडी कर लिया था। ये पूरा मसाला हम इसमें ऐड कर लेंगे। इस बोल में हम थोड़ा सा पानी ऐड करके ये भी हम बाद में ग्रेवी में ऐड कर लेंगे। अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। यहाँ पे हमने गैस के फ्लेम को मीडियम पे ही रखा है और मीडियम फ्लेम पे ही हम मसालों को प्याज और टोमेटो के साथ अच्छे से भून लेंगे। हमें इसे इतना भूनना है कि इसमें से ऑयल रिलीज़ हो जाना चाहिए। तो इसे थोड़ी देर हम इसी तरह से रहने देंगे और ये देखिए ऑयल इसका सेपरेट हो गया है, आप देख सकते हैं। बस अब हम इसमें क्या करेंगे, इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर लेंगे। तो जिस बोल में हमने मसाला बनाया था उसमें थोड़ा सा पानी ऐड करके ये पानी हम ग्रेवी में ऐड कर लेंगे। अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे थोड़ी देर के लिए ढककर पकाएंगे। मसाले को अच्छे से पकने देते हैं दो से तीन मिनट के लिए। और यहाँ पे मीनवाइल हम चने को चेक कर लेते हैं। तो ये देखिए चनों को हमने बिल्कुल अच्छे से सॉफ्ट होने तक प्रेशर कुक कर लिया है। इसमें से थोड़े से चने हम निकाल कर साइड में रख देते हैं। अब यहाँ पे ग्रेवी चेक कर लेते हैं। तो ये देखिए दो से तीन मिनट ढककर हमने पकाया है और इसमें से ऑयल ऊज़ आउट होने लगा है। अब हम इसमें थोड़े से चने जो हमने निकाले थे साइड में वो इसमें ऐड कर लेंगे और पाव भाजी मैशर से इस तरह से चनों को हम इसमें मैश कर लेंगे। इससे ग्रेवी में थिकनेस भी आती है और साथ ही साथ ग्रेवी का जो टेस्ट है वो और ज़्यादा एनहांस हो जाता है। तो जब भी आप chana masala बनाएं इस स्टेप को आप ज़रूर फॉलो करें, इससे बहुत ही बढ़िया सब्ज़ी बनकर रेडी हो जाती है। अब इसको मिक्स कर लेते हैं अच्छे से और अब हम इसमें ग्रेवी के हिसाब से नमक ऐड कर लेंगे। चनों को बॉईल करते वक्त भी हमने नमक ऐड कर लिया था, तो नमक यहाँ पे आप ग्रेवी के हिसाब से ही ऐड कर लें। मिक्स कर लेंगे इसे भी अच्छे से और अब हम इसमें बॉईल किए हुए चने ऐड कर लेंगे। इसके पानी के साथ ही हम इसमें ऐड कर लेंगे। अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे 10 मिनट के लिए हम लिड से कवर करके मीडियम फ्लेम पे कुक होने देंगे। तो देखिए 10 मिनट हमने लिड से कवर करके इसे अच्छे से कुक कर लिया है और चने जो है वो मसाले के साथ अच्छे से कुक हो गए हैं। अब हम इसमें थोड़ी सी और चीज़ें ऐड करेंगे। तो सबसे पहले हम इसमें ऐड करेंगे एक छोटा चम्मच गरम मसाला पाउडर, एक छोटा चम्मच कसूरी मेथी और इसी के साथ हम इसमें ऐड करेंगे आधा छोटा चम्मच काली मिर्च पाउडर ऐड करेंगे और इसे अब अच्छे से मिक्स कर लेंगे। यहाँ पे आप नमक चेक कर ले और अगर ज़रूरत हो तो आप इसमें थोड़ा सा नमक एडजस्ट कर ले। अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और गैस की फ्लेम को हाई पे रखेंगे और इसमें का थोड़ा सा पानी ड्राई कर लेंगे। तो ये देखिए हमने इसमें से थोड़ा सा पानी ड्राई कर लिया है। अगर आपको ग्रेवी वाली सब्ज़ी बनानी है तो आप इसमें पानी रहने दें। मैंने इसे थोड़ा सा ड्राई बनाया है, थोड़ी सूखी सब्ज़ी बनाई है तो मैंने थोड़ा सा पानी इसका ड्राई कर लिया है।
अब हम इसके ऊपर से थोड़ी सी बारीक कटी हुई फ्रेश धनिया ऐड कर लेंगे और इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। यहाँ पे सब्ज़ी हमारी ऑलमोस्ट रेडी हो गई है, आप इसे ऐसे ही सर्व कर सकते हैं, लेकिन इसमें थोड़े से और फ्लेवर एनहांस करने के लिए हम इसमें एक तड़का लगाएंगे। यहाँ पे मैंने दो बड़े चम्मच घी गरम कर लिया है। घी को हमने अच्छे से गरम कर लिया है। अब हम इसमें दो चुटकी हींग ऐड करेंगे और इसी के साथ हम इसमें ऐड करेंगे एक छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर। यहाँ पे मैंने कश्मीरी लाल मिर्च ऐड की है अच्छे कलर के लिए। मिक्स कर लेंगे इसे अच्छे से और इसी के साथ हम इसमें ऐड करेंगे दो हरी मिर्चें, जिसको मैंने इस तरह से कट कर लिया है। इनको भी हम घी में ऐड करेंगे, हल्का सा मिक्स कर लेंगे और बस ये हमारा तड़का रेडी है। इसको हम सब्ज़ी के ऊपर डाल देंगे और ऊपर से थोड़ी सी बारीक कटी हुई फ्रेश धनिया ऐड करेंगे और ये हमारी ज़बरदस्त सी chana masala की सब्ज़ी रेडी हो गई है। इस तरह से आप भी इस रेसिपी को घर पर ज़रूर ट्राई करें, बहुत ही मज़ेदार सब्ज़ी बनकर रेडी होती है। इसे आप स्टीम Rice के साथ या फिर ज़ीरा Rice के साथ सर्व कर सकते हैं, या फिर आप इसे रोटी, नान, पराठे के साथ या फिर पूरी या भटूरे के साथ भी सर्व कर सकते हैं। बहुत ही टेस्टी और मज़ेदार सब्ज़ी बनकर रेडी होती है। तो आप भी इस तरह से इस chana masala की रेसिपी को घर पर ज़रूर ट्राई करें। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें, अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ इसे शेयर भी करें। फिर मिलेंगे किसी अमेजिंग और डिलीशियस रेसिपी के साथ, तो तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।